पिछले वीडियो में हमने headphone section का overview देखा था इस वीडियो में हम powerbank section पे काम करेंगे headphone section की सारी information database में हमने insert करा ली अब हम powerbank section पे काम करेंगे हम आ जाते हैं हमारे editor के अंदर editor में हमारा project open कर लेते हैं seller के अंदर हमारा है mobile accessories और mobile accessories के अंदर हमारे पास है accessories type 2 इसमें accessories type 2 के अंदर जब हम select करते हैं power bank की पीचा जाता हम जब हम select करते हैं power bank तो यह सबसे पहले battery type उसके बाद में है battery amh output port और cable पे अगर सारी इस section की सारी details में अगर फिल कीवी है तो else में यह क्या करें यह नहीं अभी हमने किया क्या है हम इसमें क्या करें डाटाबेस में power bank section की detail इंसर्ट हो जाए ठीक है तो सबसे पहले तो हम एक database में table बनाते हैं पावर बैंक के नाम से अभी हमने headphone बनाएती वैसे पावर बैंक बनाएंगे इसमें आ जाते हैं headphone online shop online shop में new table बनाते हैं पावर बैंक POWER बैंक्स एस लगा दिया हमने इसके अंदर पावर बैंक्स और इसके अंदर कितनी वो है ते फिल्ड एक दो तीन चार पाक छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा पंदरा बना लेते हैं टीक है सबसे पहले पावर बैंक आईडी पीबी आईडी इसके बाद पावर बैंक टाइटल टाइटल के बाद हम आपको मोडल हैं इसके बाद है सी फोर कंपनी नेम कंपनी नेम के बाद में है प्रॉडक्ट कलर प्रॉडक्ट कलर के बाद में है वेट वेट के बाद में है वारंटी वारंटी के बाद है हमारे पास दूरेशन फॉर्मेट इसके बाद डिसकाउंट ओफर इसके बाद रिटन पॉलिसी के बाद में है रिटन पॉलिसी के बाद में है शिपिंग चार्ज के बाद में है प्राइस के बाद में है बैटरी टाइप के बाद में बैटरी एम्ह पॉलिसी के बाद में है इसके बाद में आउट्पूट पॉट इसको भी एड़कर लेंगे आउट्पूट पोर्ट होगा, टेक्स्ट, बैटरी एमेच, टेक्स्ट होगा, बैटरी टाइप, टेक्स्ट, प्राइज इंटीजर, सिपिंग चार्ज इंटीजर, पोलेशी, टेक्स्ट, ओफर, टेक्स्ट, टूरेशन पोर्ट में टेक्स्ट, बारंटी, टेक्स्ट, बैट होगा, टेक्स्ट, कलर टेक्स्ट है, ये भी टेक्स्ट होगा, मॉडल नेम टेक्स्ट होगा, टाइटल भी ए आर स्केर्ट और इंटीजर ठीक है इंटीजर है इंटीजर टेन फाइट इसको कॉपी कर देते हैं ठीक है पेस्ट करते देते हैं को आईडी 10 यह टेक्स्ट में 25 25 25 25 ठीक है और जो हमारे आईडी है इसको और इंक्रिमेंट कराते हैं और इसको सेव कर देते हैं यह हमारे टेबल क्रियेट हो गया है ठीक है यह हमारी टेबल अब इसके एक कॉलम है और जो हमारे आखरी कॉलम तक केबल इसको भी एड़ कर लेते हैं आउट्पूट पॉर्ट के बाद एक और कॉलम एड़ हो जाएं पावर बैंक केबल यह होगी टेक्स्ट अंसे ठीक है इस टेक्चर पर आ जाते हैं यह हमारे कॉलम एड़ हो गए कितने कॉलम है पंद सोला कॉलम राएं हमने ठीक है इसकी वेल्यू गो डाटाबेस में इंसर्ट कराते हैं यहां से लिखते हैं एजेक्स का कॉल्ड डॉलर डोट एजेक्स टाइप एजेक्स मेथड पोस्ट यूरल डेस यूरल यूरल हमने क्या दिया है उपर वाले को अप्लोड हेड़पॉन डीटेल कोफी किया इंडेक्स टोप लिच्पी शैनर पेस्ट अप्लोड पावर बैंक डीटेल कि कर दाटा डाटा हमार को यहां से मिलेगा तो हम यह पूरा कोपी कर लेते हैं क्योंकि जो भी हमारे पास कंपल्सरी है वो तो सारे सेम होंगे और जो अलग से जो हमारा पावर बैंक की डीटेल है वो हम चेंज कर लेंगे तो इसको मैं पेस्ट कर देता हूं टाइटल से हम रहेगा मॉडल नेम से हम रहेगा कंपनी नेम से रहेगा प्रोड कलर वेट बारन्टी टूरेशन फॉर्मेट डिस्काउंट ओफर, रेटरन पॉलिशी, सिटिंग चार्ज, प्राइज, लिस्टिंग फीस अभी हमारे पास, नहीं लिस्टिंग फीस है लेकिन हम इंसट नहीं हेड़फॉन टाइप अब हमारे पास सबसे पहले आता है बैटरी टाइप कि बैटरी टाइप का हमने क्या वरीवल बना रखा है कि पॉप्पी करेंगे कि हड़फॉन टाइप की जगे पेस्ट कर देते हैं बैटरी टाइप कि बैटरी टाइप के बाद आता है हमार पास बैटरी एम एच कि बैटरी एम एच की बैटरी एम इसके बाद में आता है आउट्पुट पॉर्ट आउट्पुट पॉर्ट टिकवल हो आउट्पुट पॉर्ट के ठीक है आउट्पूट पोर्ट के जो हमारा आखरी ऑप्शन है आउट्पूट पोर्ट के बाद केबल केबल इकवल हो केबल के और एल्स में सक्सेश फंक्शन डाटा ठीक है इसमें सक्सेश अगर फंक्शन सक्सेश होजाता है तो यह चले नहीं तो एर्र फंक्शन चलेगा एर्र में हम अलर्ट में से सोगरा देते हैं एर्र पावर बैंक एंसर्ट डीटेल और अगर फंक्शन सक्सेश हो जाए तो फिर हमार को क्या कराना है फिर हमें यह पेस्ट करना है कोपी एंड पैस्ट इसमें लिख देते हैं पावर बैंक डीटेल इंसर्ट ठीक है और यह मोडल ओपन हो जाएगा प्रोड़क्ट आईडी में आईडी चल जाएगी और सोग में सो हो जाएगी अब हम चलते हैं कंट्रोलर पर आप सेलर कंट्रोलर और सबसे आखरी कंट्रोलर पर आ जाते हैं जो हमने हेड़फॉन की डीटेल को सो कराया था यह रहा अप्लोड हेड़फॉन डीटेल ठीक है सीफ को कोपी करेंगे अब हमारा काम सिर्फ पोड लिखने का नहीं है बस कोपी पेस्ट करने का है तो हम लिखके टाइम को ऐसे वो नहीं करेंगे अब हमारा काम हो रहा है यूर्ण में कोपी कर लेता हूँ अप्लोड पाउर्वेंक डीटेल एंड यूर्ण को यहां पेस्ट करेंगे यह चेक करेगा सेलर को लोगिन है या नहीं है फिर ठीक है सेलर इंफर्मेशन आ रही है वहां से आइड आ रही है अप्लोड हेड़फॉन डीटेल अब हम चलते हैं model के अंदर seller seller के अंदर seller model और सबसे end पे आ जाते हैं आखरी वाले पे यह हमारा है upload headphone detail इस function को पूरा copy करेंगे copy किया और paste किया ठीक है और यहां से हमारा function हमने controller से copy कर लिया हमार को बारबा लिखना नहीं पड़ेगा वस copy paste कर रहे हैं upload power bank detail seller ID आ गई टाइटल से हमें model number, company name, product, weight, warranty, duration, format, offer, return policy, shipping policy, headphone type की जगे हमार को लिखना है अब है हेटपोन टाइप की जगे लिखना है battery type battery type battery type battery type battery type की बार आता है battery AMH इसके बाद है Output Port के बाद में आता है केबल अब हमें लिखना है इंसर्ट पावर बैंक डीटेल डॉलर डीबी टेबल का नाम है हमारा पावर बैंक पावर बैंक के अंदर अब हमें कोलम के नाम दिखना है कौन से कोलम में कौन से बेली जाए सबसे पहले है पावर बैंक टाइटल पावर बैंक टाइटल में पावर बैंक टाइटल चला जाए पावर बैंक ठीके और इसके बाद आता है पावर बैंक मोडल नेम बावर बैंक मोडल naim में चला जाए इसके बाद आता है पीवी सी नेम कंपैनी नेम के अंदर इसके बाद आता है पीवी कलर पाउर बैंक कलर के अंदर पाउर बैंक कलर की वेल्यू इसके बाद है पीबी वेट पीबी वेट के अंदर पाउर बैंक वेट की वेल्यू जाएगी इसके बाद आता है वारंटी हेड़फ़न डूरेशन फॉर्मेट इसके अंदर है हमने लिखाना है इसमें पावर बैंक डी फॉर्मेट इसके अंदर वेल्यू जाएगी पावर बैंक डी फॉर्मेट की इसके बाद आता है पीवी ओफ़र पीवी ओफ़र के अंदर पीवी ओफ़र में पावर बैंक डिसकाउंट ओफ़र ठीक है और मैं वीडियो को रॉपके इसकी पूरी वैल्यू इंसेट करा देता हूँ ऐसे तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा हुआ का मैंने इन इसएट की कुईरी का पुरा कोड लिख लिया है जो भी हमने वेल्यू इसट करानी वह हुआ लिए जो भी जितना भी अभी तक हमने टेबल के अंदर जो को लम मनायते उसी को इंसट किया है मैंने और जो इसमें बाकी एडिशनल थे जैसे डेट येर मन्त वगेरा वह हमने नहीं बनाय तो उनको मैंने रिमोड करतीया है जैसे हम टेबल में और कोलम एड करेंगे उनको व जो हमारे common input field थे वह तो same है और जो हमारे powerbank section के थे बस उनको यह हमने add किया है headphone section के column को remove करके powerbank section के column को add किया है और वापिस से हमने यह क्यूरी लगाई है insert tb details अगर insert हो जाए तो return कर दे insert id तो यह फिर यहां से जैसे model से return होके controller पर जाएगा controller में इक करा रहा है हमने result को result कहां पर इक को हो रहा है ऐसे series के अंदर image upload model open कर रहा है उसके बाद जहां पर so product id वहां पर data show कर देगा जो भी id मिलेगी वहां से इसो कर देगा एक product insert करके देख लेते हैं controller प्रोडेक्ट टाइटल तो लिख दा हूं मैं power bank title model name टी बी सीने और color में देज़तां ग्रेव वेट जैसे इसका एक सो पचास जी एम वारंटी ए सिक्सवन की duration format दस दिन पर और 5% of return policy दस दिन है shipping charge जैसे मैं ले रहा हूं इससे पचास रुपे और इसकी price है जैसे की 850 रुपे इसकी price है और ऐसे series में select करता हूं power bank ठीके अब power bank की information insert होएगी headphone की information insert नहीं होगी select जैसे की battery type है अभी डमी है हमारे पास बैटरी एमेच है 1500-15000 एमेच की आउटपूट पोट है इसके अंदर ठीके जो भी option होगा table है yes ठीके your listing piece पचास रुपे हमारे पास कौन से listing कर रहे हम duration format 10 days 10 days पर हमारे पास listing एवलेबल नहीं है फीस आ रही है ठीके save listing पर click करता हूं मैं click किया power bank detail insert यह कहां से आ रहा है यह आ रहा है अलर्ट message दिया हूँ है power bank detail insert से okay करते हैं जो हमारा accessories product uploader है इसके बाद जो open हो रहा है open हो गया ठीके और so product id यह दो आ रही है लेकिन आपके जो model में error आ रहा होगा model से error आ रहा होगा seller model से कुछ error यह आ रहा होगा कि जो हमने यह insert pb detail का नाम change किया था वो यहां पर change नहीं किया होगा अगर यहां पर change कर लिया होगा तो error नहीं आएगी नहीं तो error आ जाएगी ठीके हमारे product id आ रही है दो दो क्यों आ रही क्यों कि मैंने product पहले से insert किया हुआ है product id दो को अब यह insert किया है हमने तो हमारे पास आ रही है दो ठीके next video में image भी insert कराएंगे और जो हमारे additional column है उनको भी add करेंगे अभी तो हमने इसकी basic information insert किये ठीक है कोई error नहीं है हमारे पास अभी तक next video में मिलते हैं इसकी और information को add करते हैं हमने एक ही forum के अंदर पास product को insert कराएंगे शिर्फ एक ही form से जिसमें common field है कहीतों और जो जो इसके personal है जैसे headphone का लगे power bank का अलग है उनके अलग है तो इनके अलग-अलग details है ठीक है एक ही form से पांच table में data जाएगा अलग-अलग table में जो select करेंगे उसी table में insert हो जाएगा ठीक है next video में मिलते हैं